लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना ना भूले आपने यकीनन बहुत सी फिल्मे देखी होंगी पर क्या आपने कभी इस बात पर गौर किया है कि जादतर फिल्मे शुकरवार को ही क्यों रिलीज की जाती है यदि नहीं तो आज हम आपको इसी बारे में जानकारी देने जा रहे हैं आपको जानकर हैरानी होगी कि यह चलन बॉलेवुड में आज से नहीं बलकि 1960 से चला आ रहा है बहुत से लोगों का यह भी कहना है कि इस तरीके को बॉलेवुड ने हॉलेवुड से ही चुराया है आपकी जानकारी के लिए बता दें कि हॉलेवुड की मशूर फिल्म Gone with the Wind 15 दिसम्बर 1949 को रिलीज हुई थी और इस दिन शुकरवार का ही दिन था उस समय से हॉलेवुड में सभी फिल्मों को शुकरवार को ही रिलीज किया जाता है इस तरह से हॉलेवुड कई दशकों से अपनी फिल्मों को शुकरवार को ही रिलीज करता आ रहा है लेकिन बॉलेवुड में यह चलन काफी समय बाद आया आपको बता दें कि बॉलेवुड की मशूर फिल्म नीकामल 24 मार्च 1947 को रिलीज हुई थी पर इसको दशकों ने उतना पसंद नहीं किया जितनी किये जाने की अपेक्षा थी इसके विप्रीत 5 अगस्त 1960 को बॉलेवुड से जब मुगल आजम शुकरवार के दिन रिलीज हुई तो यह फिल्म इतनी बड़ी हिट साबित हुई कि पूरा बॉलेवुड दंग रह गया तभी से ही बॉलेवुड में सभी फिल्मों को शुकरवार को ही रिलीज करना शुरू कर दिया गया कुछ जानकार लोगों का कहना है कि पहले मुंबई में लोग शुकरवार को आधे दिन के बाद अपने करमचारियों को छुटी दे देते थे जिस कारण शुक्रवार को अक्सर अधिकतर थीएटर फूल रहते थे इस वज़े से भी बॉलिवुड में शुक्रवार को फिल्म में रिलीज करने का चलन आया जो की वर्तमान में भी चल रहा है